हेलो फ्रेंड्स, आज हम आपको एक और गुलदस्ता बनाना सिखाएँगे। अगर आपको पसंद आया तो प्लीज़ लाइक और शेयर कीजिएगा। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। सबसे पहले हमने ये चार्ट पेपर लिया है। इसको इस तरह से पकड़ के कोने से इस तरह से मोड़ लेंगे और फेविकॉल वगैरह से या सेलो टेप से या फिर ग्लूगन की मदद से आप इसको चिपका लेंगे। आप इसको फेविकॉल या सेलो टेप से भी चिपका सकते हैं इस तरह से, और राउंड राउंड शेप में इसको जोड़ लेंगे। और ये यहाँ से इसको बराबर बराबर कटिंग कर देंगे इस तरह से। और अब हम ये फॉर्म लेंगे। ये फॉर्म बैग के अंदर लगाई जाती है और ये मार्केट में इजीली मिल जाती है। हमने ये इसको फोल्ड कर लिया है और ये फोल्ड करने के बाद स्टेपलर कर लिया है जिससे कि ये छोटी बड़ी ना हो जाए और ये इक्वल कट जाए। अब हम इसको काट लेंगे। काफ़ी लोगों ने पूछा था कि इसको क्या बोलते हैं, तो इसे फोम बोलते हैं और जो कि बैग वगैरह में यूज़ होता है। और इस तरह से इसको पतला पतला काट लेंगे। हम चार पांच लाइन इसी तरह की काट लेंगे। ये हमने ये काट ली है। अब हम इसको यहाँ पे लगाएंगे। जैसे कि मैंने पहले बताया था, आप इसको फेविकॉल से भी लगा सकते हैं। और इसको इस तरह से राउंड राउंड घुमाते चले जाएंगे इस तरह से। अब हम ये पूरा गुलदस्ता इसी तरह से कंप्लीट कर लेते हैं। ये हमने इसी तरह से गुलदस्ते को बना लिया है और इस पर कुछ स्टोन्स और ये पॉम पॉम्स फ्लावर्स लगा लिए हैं। ये देखिए हमारा कितना अच्छा गुलदस्ता लग रहा है। आप इसे चाहे तो क्रिसमस ट्री भी कह सकते हैं इस तरह से। तो अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए।